Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है इक्कीस अक्टूबर और देखेंगे आज के पूरे करेन्ट अफेयर्स। दोस्तों आप में से काफ़ी स्टूडेंट ने कमेंट किया था कि सर मुझे करेन्ट अफेयर्स का नोट्स प्रोवाइड करिए, तो आपके लिए करेन्ट अफेयर्स का नोट्स मैं लेकर आ गया हूँ, लेकिन उसके लिए एक शर्त है, आपको पाँच सवालों के जवाब देने होंगे आज इस वीडियो में और आपको मिल जाएगा करेन्ट अफेयर्स के फ्री नोट्स। मैं आपसे इस वीडियो में कभी भी वो पाँच सवाल पूछूँगा तो आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखना है। यदि आपको पार्टिसिपेट करना है इस नोट्स के लिए, आपको विनर्स बनना है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए फटाफट और शेयर कर दीजिए और सभी को कमेंट करना है, ठीक है। वो पांच सवालों के आप आसान से सवालों को पांच जवाब दीजिए और आपको करेन्ट अफेयर्स के नोट्स मिल जाएंगे। और इस विनर्स का मैं जो अनाउंसमेंट है कल की वीडियो में करूँगा, यानी बाईस अक्टूबर करेन्ट अफेयर्स की वीडियोज़ में करूँगा, तो आप कल की वीडियो में आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। चलिए इसके अलावा दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूँ, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, उसमें online study point search करके फॉलो कर सकते हैं। और मैं Unacademy प्रोफाइल के लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँ, उस लिंक पर भी क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे करेन्ट अफेयर्स की वीडियोस आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, विश्व रेसलिंग चैंपियनशिप दो हज़ार अठारह की शुरुआत कहाँ हुई है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, हंगरी में, ठीक है। देखिए आपको बता दें कि बुडापेस्ट हंगरी में विश्व रेसलिंग चैंपियनशिप शुरू हो गई है। और एशियाई खेलों को जो गोल्ड मेडल विजेता थे बजरंग पूनिया, पदक के लिए भारत के सर्वश्रेष्ठ उम्मीदवार होंगे, ठीक है, बजरंग पूनिया। और आपको बता दें कि इसमें तीस सदस्यीय टीम से मुख्य इवेंट में मजबूत प्रदर्शन की उम्मीद है। इसके अलावा आपको बता दें कि दो हज़ार तेरह में विश्व चैंपियनशिप के कांस्य पदक विजेता बजरंग पिछले पाँच वर्षों में काफ़ी लंबा सफर तय कर चुके हैं। वह पैंसठ किलोग्राम श्रेणी में एक मजबूत दावेदार है, ठीक है। तो वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप यानी विश्व कुश्ती चैंपियनशिप की शुरुआत हुई है बुडा बुडापेस्ट हंगरी में, ठीक है। यहाँ पे बता दें आपको कि हंगरी डेन्यूब नदी के दोनों किनारों पर स्थित है, ठीक है, हंगरी जो है। और ये चार बस्तियों बुडा पेस्ट, ओ बुडा एवं केबान्या से मिलकर बना हुआ है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विश्व रेसलिंग चैंपियनशिप दो हज़ार अठारह की शुरुआत कहाँ हुई? हंगरी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय मूल की महिला ने यौन दासता के विरोध के लिए शीर्ष अमेरिकी सम्मान जीता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option A, Minal Patel Davis, ठीक है, मिनल पटेल डेविस। देखिए आपको बता दें कि मिनल पटेल डेविस ने राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप द्वारा आयोजित व्हाइट हाउस समारोह के दौरान यौन दासता और श्रम शोषण के खिलाफ अपने काम के लिए यूएस प्रेसिडेंशियल मेडल जीता है। और डेविस ह्यूस्टन मेयर के लिए मानव तस्करी पर विशेष सलाहकार हैं। इसके अलावा दोस्तों आपको बता दें कि संयुक्त राष्ट्र विश्व मानवतावादी शिखर सम्मेलन में एक पूर्व वक्ता डेविस ने हाल ही में मानव तस्करी में नगर पालिका नेतृत्व पर चर्चा के लिए भारत और कनाडा की यात्रा की। और डेविस ने कनेक्टि कनेक्टिकट विश्वविद्यालय से एमबीए और न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी से बीए किया है इन्होंने, ठीक है। तो हाल ही में किस भारतीय मूल की महिला ने यौन दासता के विरोध के लिए शीर्ष अमेरिकी सम्मान जीता है? तो जीता है मिनल पटेल डेविस, यानी ऑप्शन ए करेक्ट है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ग्रामीण विद्युतीकरण के लिए प्रयास के लिए कर्नाट पुरस्कार किसे मिलेगा?
तो ग्रामीण विद्युतीकरण के प्रयास के लिए कर्नाटक ये अवार्ड मिलेगा पीयूष गोयल को। देखिए, आपको बता दें कि जो केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल को ग्रामीण विद्युतीकरण के लिए उनके कार्य की मान्यता के लिए ईवी लीग यूनिवर्सिटी पेंसिल्वेनिया द्वारा प्रतिष्ठित कर्नाट पुरस्कार प्राप्त होगा, ठीक है। और आपको बता दें कि जबकि उन्होंने बिजली और नवीनीकरण ऊर्जा पोर्टफोलियो आयोजित किया था और कार्नेट पुरस्कार ऊर्जा नीति में विशिष्ट योगदान के लिए दिया जाता है। तो आपको बता दें ग्रामीण विद्युतीकरण के प्रयास के लिए कर्नाट पुरस्कार किसे मिलेगा? मिलेगा पीयूष गोयल को। चलिए अगला क्वेश्चन है, वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन के कोषाध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन के कोषाध्यक्ष के रूप में चुना गया है सज्जन जिंदल को, ऑप्शन बी। आपको बता दें कि स्टील के सीएमडी सज्जन जिंदल को द वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन के कोषाध्यक्ष रूप में निर्वाचित किया गया है और एसोसिएशन ने टाटा स्टील के एमडी टीवी नरेंद्र और आर्सेलर मित्तल के मुख्य एल एन मित्तल को भी आगे अपने सदस्यों में से रूप में नियुक्त किया है। आपको बता दें कि नियुक्तियां टोक्यो जापान में विश्व स्तरीय आम सभा के दौरान की गई। इसके दौरान निदेशक मंडल ने दो हज़ार अठारह उन्नीस के लिए नए अधिकारियों को चुना था। नए अधिकारी एक वर्ष की अवधि के लिए चुने गए थे, ठीक है। आपको बता दें यहाँ पे the world steel association Brussels Belgium में इसका मुख्यालय है और एक गैर लाभकारी संगठन है, ठीक है। इसका मुख्यालय कहाँ पे है? वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन का ब्रुसेल्स बेल्जियम में। और इसके अलावा आपको बता दें कि इसकी स्थापना हुई थी जुलाई 1967 में, अंतर्राष्ट्रीय आयरन एंड स्टील संस्थान के रूप में स्थापित किया गया था। इसके अलावा इसे अक्टूबर 2008 में अपना नामद वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन में बदल दिया था, ठीक है। इसका नाम जो है वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन में बदल दिया था 2008 में। तो वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन के कोषाध्यक्ष रूप में किसे चुना गया? सज्जन जिंदल को। अगला क्वेश्चन है question number five, global partners forum के चौथे संस्करण की मेजबानी कौन सा देश करेगा? ये इंडिया करेगा, ठीक है, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। ग्लोबल पार्टनर्स फोरम के चौथे संस्करण की मेजबानी इंडिया करेगा। आपको बता दें कि भारत दिसंबर 2018 में नई दिल्ली में ग्लोबल पार्टनर्स फोरम के चौथे संस्करण की मेजबानी करेगा। और maternal newborn and child health, महिलाओं, बच्चों और किशोरों के स्वास्थ्य के मुद्दों, रणनीतियों और समाधानों पर चर्चा करने के लिए सौ से अधिक देश के प्रतिनिधियों की साझेदारी एकजुट करेगा, ठीक है। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा इसकी सहमेजबानी की जाएगी। और चिली के पूर्व राष्ट्रपति जो है doctor Michelle Bachelet P M N H C H के अध्यक्ष रहेंगे, ठीक है, यानी maternal newborn and child health के अध्यक्ष रहेंगे। आपको बता दें कि विश्व स्वास्थ्य संगठन संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष एजेंसी है जो अंतर्राष्ट्रीय सार्वजनिक स्वास्थ्य से संबंधित है। दोस्तों डब्ल्यू एच ओ सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को स्थापित किया गया था, यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन विश्व स्वास्थ्य संगठन। स्थापना कब हुई थी? सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को। इसका हेडक्वार्टर है जिनेवा स्विट्जरलैंड में।
और इसके जो वर्तमान महानिदेशक है दोस्तों डब्ल्यू एच ओ के यानी विश्व स्वास्थ्य संगठन के, वो है टेड्रोस अधानोम। ठीक है, विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना हुई सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को और इसी दिन सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। इसी दिन स्थापना हुई थी सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को। तो सात अप्रैल को प्रतिवर्ष विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है, ये भी याद रखना है। तो ग्लोबल पार्टनर्स फोरम के चौथे संस्करण की मेजबानी कौन सा देश करेगा? इंडिया। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, brief answers to the big question किसकी पुस्तक है? दोस्तों brief answers to the big question ये पुस्तक है स्टीफन हॉकिंग की। ऑप्शन बी आपको बता दें कि स्टीफन हॉकिंग की अंतिम पुस्तक brief answer to the big question का अनावरण किया गया है और इसे सैद्धांतिक भौतिक विज्ञानी के परिवार और अकादमिक सहयोगियों ने अपने विशाल व्यक्तिगत संग्रह की सामग्री के साथ पूरा किया है। और ये अगले सौ वर्षों के दौरान भगवान के अस्तित्व, संभावित समय यात्रा और मानव बुद्धिमत्ता सहित विभिन्न मुद्दों का वर्णन करता है। ठीक है, चलिए तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी स्टीफन हॉकिंग। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब देख लेते हैं आज का जो सवाल है, पांच सवाल आपको जिसका आंसर कमेंट बॉक्स में बहुत यूनिक और बेस्ट आंसर लिखना है पूरे डिटेल के साथ, ताकि आपको विनर्स बन सके। ठीक है, सभी लोग कमेंट करेंगे। पहला क्वेश्चन, एक्सिस बैंक के नए सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शन दे रखे हैं, फटाफट आंसर कमेंट करिए। क्वेश्चन नंबर अगला है, यूएस ओपन टेनिस में पुरुष युगल पुरुष एकल किस खिलाड़ी ने जीता है? यूएस ओपन टेनिस में पुरुष एकल किस खिलाड़ी ने जीता है? ऑप्शन दे रखे हैं, इसका भी आंसर आपको लिखना है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, चौथे बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ है? तो ये भी आंसर आपको फटाफट कमेंट बॉक्स में लिखना है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, एशियन खेल दो अठारह में जिनसन जॉनसन ने पुरुषों के 1500 मीटर रेंज में कौन सा पदक जीता था? क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, हाल ही में राज्यसभा के नए उपसभापति कौन बने हैं? तो ये पांच क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। इस वीडियो को शेयर करना है, लाइक करना है यदि आप विनर्स बनना चाहते हैं, यदि आपको करेन्ट अफेयर्स का नोट चाहिए तो। ठीक है, तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें दोस्तों, पूरे डिटेल यूनिक के साथ लिखना है, किसी के आंसर कॉपी पेस्ट नहीं करना है। ठीक है, चलिए अब देख लेते हैं अगला question, question number seventh, the wild life photographer of the year दो अठारह पुरस्कार किसने जीता है? तो जीता है मार्शल वॉन ऑस्टन। ठीक है, मार्शल वैन ऑस्टन ने। देखिए आपको बता दें, हरे भरे पत्तों के बीच चिंतन में बैठे गोल्डन स्नब नोज्ड बंदरों की एक जोड़ी की शक्तिशाली छवि ने फोटोग्राफी में सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कारों में इस the wild life photographer of the year दो अठारह का सम्मान पुरस्कार जीत लिया है। और द गोल्डन कपल नामक छवि इन लुप्तप्राय बंदरों में एकमात्र निवास दक्षिण पश्चिमी चीन के क्विनिंग पर्वत में डच फोटोग्राफर हैं ये मार्सेल वैन ओस्टन द्वारा ली गई है। तो wild photographer of the year दो अठारह का पुरस्कार किसने जीत लिया है? मार्शल वैन ओस्टन ने। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत का सबसे ऊंचा तिरंगा कहाँ फहराया गया है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी मुंबई के हज हाउस में। एक ही आपको बता दें, केंद्रीय अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री जो हैं मुख्तार अब्बास नकवी ने मुंबई में मैजेस्टिक हज हाउस की छत पर भारत के सबसे ऊंचे तिरंगे को फहराया है और इस राष्ट्रीय ध्वज का माप ट्वेंटी इंटू थर्टी और यह ज़मीन स्तर से 350 फीट ऊपर है।
प्रतिष्ठित इमारत के शीर्ष पर 20 मीटर ऊंचे मस्तूल के ऊपर स्थापित ध्वज दक्षिण मुंबई में छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस के पास है। ठीक है, तो हाल ही में भारत का सबसे ऊंचा तिरंगा कहाँ फहरा गया है? मुंबई के हज हाउस में। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, 2019 अंतर्राष्ट्रीय सैन्य खेलों का आयोजन किस देश में किया जाएगा? 2019 अंतर्राष्ट्रीय सैन्य खेलों का आयोजन किया जाएगा दोस्तों चीन में। कहाँ पे? चीन में। ठीक है, ऑप्शन बी। आपको बता दें कि यह पहली बार होगा जब इसमें बैडमिंटन, टेनिस, टेबल टेनिस और पुरुषों को जिम्नास्टिक को शामिल किया गया है। ठीक है, और आपको बता दें कि उन्नीस सौ पंचानवे हर साल में अंतर्राष्ट्रीय सैन्य खेल परिषद द्वारा आयोजित अंतर्राष्ट्रीय खेल एक बहु खेलों का आयोजन है और भारत ने 2007 में खेल की मेजबानी की थी। तो इंडिया 2007 में इस खेलों की मेजबानी किया था और 2019 में अंतर्राष्ट्रीय सैन्य खेलों का आयोजन कहाँ पे होगा? चीन में होगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर टेंथ है, दुनिया का सबसे लंबा पुल का उद्घाटन कब किया जाएगा? तो किया जाएगा 24 अक्टूबर को। आपको बता दें दुनिया का सबसे लंबा समुद्री पुल Hong Kong Macau Zhuhai bridge 24 अक्टूबर 2018 को खोला, खोल दिया जाएगा। आपको बता दें कि इसकी लंबाई है 55 किलोमीटर लंबा यह पुल दक्षिण चीन में बहने वाली पर्ल नदी के डेल्टा पर स्थित है और यह पुल दक्षिण चीन सागर में हांगकांग, मकाऊ और जुहाई शहरों को जोड़ता है। इस पुल का निर्माण दिसंबर 2009 में शुरू हुआ था। ठीक है, और इसका उद्घाटन हो जाएगा 24 अक्टूबर 2018 को ये खोल दिया जाएगा और इसकी लंबाई है 55 किलोमीटर और दक्षिण चीन में बहने वाली पर्ल नदी के डेल्टा पर स्थित है। ठीक है, तो ये आपको फैक्ट याद रखना है 24 अक्टूबर को। अब देख लेते हैं लास्ट वीडियो का आंसर। भारत का पहला क्रिप्टो करेंसी एटीएम किस शहर में स्थापित किया गया? बेंगलुरु में। सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था। ठीक है, अब देख लेते हैं आज का सवाल। साथ ही साथ आपको पांच सवालों का जवाब भी देख लिखना है इसके साथ साथ जो मैंने पूछा करेन्ट अफेयर्स नोट्स यदि आप जीत पाना चाहते हैं तो। तो आज का सवाल है, निम्नलिखित में से किस देश ने दुनिया के सबसे बड़े मानव रहित परिवहन ड्रोन का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? संयुक्त राज्य अमेरिका, चीन, भारत, रूस। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके साथ साथ आपको जो मैंने पांच सवाल पूछे हैं करेन्ट अफेयर्स नोट्स यदि आप पाना चाहते हैं दोस्तों तो आप जरूर लिखिएगा कमेंट बॉक्स में। ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। ठीक है दोस्तों, चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। यदि आपने कल की वीडियो नहीं देखी तो यहाँ पे जस्ट आके देख लीजिए। ठीक है, ऑल द बेस्ट, जय हिंद, जय भारत।